Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome back to my YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं estimation ऑफ Haemoglobin की। सो लेट स्टार्ट. सबसे पहले हमारे पास चाहिए होता है इसके अंदर एक शैलेज हीमोग्लोबिनोमीटर, जिसके अंदर हम कलर्स को कंपेयर करते हैं। सेकंड थिंग आती है इसके अंदर एक हीमोग्लोबिन पिपेट, जिसकी मार्किंग 20 माइक्रोलीटर तक होती है और इसके पीछे रबर ट्यूब लगी होती है। एक होती है हमारे पास इसमें हीमोग्लोबिन ट्यूब, इसकी मार्किंग की बात हम बाद में करेंगे। और एक होता है इसके अंदर हमारे पास ड्रॉपर। ड्रॉपर हम यूज़ करते हैं डिस्टिल वाटर और N by ten S C L के लिए।
नेक्स्ट थिंग होती है इसके अंदर हमारे पास N by ten S C L. इसका क्या यूज़ होता है यह भी आपको वीडियो में पता चल जाएगा। अब लास्ट में हमारे पास है डिस्टिल वाटर। अब हम सारा प्रोसीजर अपना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारे हीमोग्लोबिन ट्यूब है इसके अंदर हम 2% मार्किंग तक N by ten S C L ले लेंगे। मैंने यहाँ पर already N by ten S C L ले रखा है। अब इसके बाद क्या करेंगे हम, जो हमारा शैले हीमोग्लोबिनोमीटर है इसके अंदर हम टेस्ट ट्यूब को आराम से रख देंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, हमें लेंसेट लेना है और लेंसेट से हमें फिंगर को प्रिक करना है उस पेशेंट की या फिर कोई भी पर्सन जिसका हमें हीमोग्लोबिन टेस्ट करना है। तो यहाँ पर मैंने लेंसेट ले लिया है। ध्यान रखना है लेंसेट स्टेराइल होना चाहिए, नहीं तो फिर इन्फेक्शंस के चांस होते हैं। अब हम प्रिक करते हैं पेशेंट की फिंगर। सबसे पहले हमें ध्यान रखना है, हमें रिंग फिंगर को ही चूज़ करना होता है क्योंकि इसके अंदर इन्फेक्शंस के चांस कम होते हैं और इसका जो परफेक्ट रीज़न है वो भी आपको बता दिया जाएगा बाद में। सो, अब हम प्रिक करते हैं। प्रिक करने में हमें ध्यान रखना है कि हमें बिल्कुल एग्जैक्ट प्रिक प्रिक करना है जिसकी वजह से हम अच्छे से ब्लड ले सकें। यहाँ पर पेशेंट ने अपनी फिंगर पीछे कर ली थी जिसकी वजह से प्रिक सही से नहीं हो पाया था, लेकिन सेकंड अटैम्प्ट में प्रिक ईजिली हो गया था। अब हमें अपनी जो हीमोग्लोबिन पिपेट है उससे ब्लड को कैपिलरी मेथड के थ्रू लेना है। ध्यान रखना है हमें रबर ट्यूब से सक नहीं करना। अगर हम रबर ट्यूब से सक करते हैं तो अब एयर बबल्स आने के चांस हो जाते हैं। तो देखो यहाँ पर कितने आराम से ब्लड जा रहा है, कोई पीछे से सक्शन नहीं चल रहा है इसके अंदर। कैपिलरी मेथड से ब्लड ईजीली इसके अंदर जा रहा है और हमें यह ब्लड 20 माइक्रोलीटर तक लेना है। यहाँ तुम देख सकते हो 20 माइक्रोलीटर तक ब्लड फिल हो चुका है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इस ब्लड को हीमोग्लोबिन ट्यूब के अंदर डालना है विद प्रेशर। हमें पिपेट को अपने माउथ में लेने के बाद प्रेशर देना है और उस प्रेशर से ये जो हीमोग्लोबिन पिपेट के अंदर ब्लड है इस ब्लड को हीमोग्लोबिन ट्यूब के अंदर डाल देना है।
इसके बाद हमें ग्लास रोड या फिर स्टरर से ब्लड को और N by ten S C L को मिक्स करना है, सो ये आपस में इजीली अच्छे से मिक्सड हो जाएं और हमें अच्छा रिजल्ट मिले। अब हमें क्या करना है, अपने हीमोग्लोबिन ट्यूब को शैलेज हीमोग्लोबिनोमीटर के अंदर रख देनी है और इसको 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है, जिससे जो हीमोग्लोबिन है वो Acid hematin के अंदर कन्वर्ट हो जाए। अब Acid hematin क्या होता है? Acid hematin एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो हमें कलर दिखाता है। जो यहाँ पर तुम कलर देख रहे हो ये Acid hematin का कलर है। वाइवा में बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, जो हम कलर कंपेयर करते हैं वो किसका होता है, तो हमारा आंसर होगा Acid hematin का। तो चलो अब इसको हम छोड़ देते हैं 10 मिनट के लिए, उसके बाद हम बात करते हैं। अब इसके बाद हमें ड्रॉपर से डिस्टिल वाटर लेना है और डिस्टिल वाटर लेने के बाद हीमोग्लोबिन ट्यूब के अंदर हमें drop by drop distil water को ऐड करना है। इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो वाटर है वो वॉल से लगता हुआ जाना चाहिए हीमोग्लोबिन ट्यूब के, वो डायरेक्ट ना, ना जाए। अगर डायरेक्ट जाएगा तो फिर उससे रिजल्ट प्रॉपर नहीं आएगा। अब हमें drop by drop, uh, haemoglobin tube की वॉल से डिस्टिल वाटर डालना है और स्टिरर की हेल्प से हमें इसको मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद 2 मिनट के लिए लीव लेना है हमें, फिर कलर को कंपेयर करना है। एंड कलर को कंपेयर करने के बाद हमें अगर डार्कर कलर लग रहा है तो उसके बाद हमें दोबारा से डिस्टिल वाटर डालना है जब तक कलर कंपेयर ना हो जाए। अभी तुमने यहाँ पर देखा कि कलर जो है डार्क था, तो अब क्या करेंगे, इसके अंदर हम दोबारा से डिस्टिल वाटर को ऐड करेंगे ड्रॉप वाइज। ध्यान रखना है कि डिस्टिल वाटर हीमोग्लोबिन ट्यूब की वॉल से लगता हुआ ही जाना चाहिए। अब इसको हम दोबारा से मिक्स करेंगे स्टरर से और फिर दोबारा से हम इसके कलर को मैच करेंगे हीमोग्लोबिनोमीटर से। जैसा कि तुम देख सकते हो अभी भी इसका जो कलर है वो डार्कर आ रहा है। हमें जब हम कंपेयर करते हैं कलर को तो हमें इस बात का ध्यान रखना होता है इसके अंदर कि जो पीछे से बैकग्राउंड लाइट आ रही है वो प्रॉपर आ रही हो, नहीं तो हमारी रीडिंग सही नहीं आएगी। मैं क्या बोल रहा हूँ तुम्हें अभी थोड़ी देर में समझ आएगा, पहले इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैं थोड़ी सी वीडियो फास्ट कर देता हूँ जिसकी वजह से ये सब स्किप हो जाए बार बार।
अब हम फिर से इसके कलर को कंपेयर करते हैं। हमने अपनी Haemoglobin ट्यूब को हीमोग्लोबिनोमीटर के अंदर रखा और कलर कंपेयर करते हैं। यहाँ पर हमें डार्कर कलर दिख रहा है क्योंकि बैकग्राउंड से लाइट कम है। अगर हम इसको ले जाते हैं लाइट की तरफ तो तुम यहाँ देख सकते हो बिल्कुल परफेक्ट कलर मैचिंग हो रही है इसकी। और जहाँ पर कलर की परफेक्ट मैचिंग होती है वहाँ पर हमें टेस्ट ट्यूब के जो रीडिंग है उसको नोट करना होता है। तो यहाँ पर इसकी जो रीडिंग आ रही है वो एट और टेन के बीच में आ रही है नाइन पर। तो इस पेशेंट का जो Haemoglobin है वो नाइन ग्राम परसेंट है। इस तरीके से हम sahli's method को यूज़ करते हैं। मैं तुम्हें एक बार और दिखाना चाहूँगा इसका कलर कंपैरिजन, फिर उसके बाद हम बात करेंगे इसके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज के बारे में। यहाँ पर तुम्हें दिख रहा है बिल्कुल परफेक्ट मैचिंग हो रही है कलर की और यहाँ पर इस पेशेंट का Haemoglobin नाइन ग्राम परसेंट आया है। अब हम चलते हैं sahli's method के एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस की तरफ। सो, सबसे पहले हम बात करेंगे इसके अंदर एडवांटेजेस ऑफ sahli's method. तो सबसे अच्छा इसका एडवांटेज है it is easy to perform. इसको कोई भी परफॉर्म कर सकता है, इसके अंदर किसी टेक्निकल एक्सपर्ट की ज़रूरत नहीं होती। तुम लास्ट पॉइंट देख सकते हो, it does not require technical expertise. और ये ज़्यादा महंगा भी नहीं होता, इनएक्सपेंसिव होता है, क्विक होता है, लेकिन कभी-कभी डिसएडवांटेज में पड़ेंगे, बहुत देर भी इसके अंदर लग जाती है। तो ये हो जाते हैं इसके सारे एडवांटेजेस। अब हम बात करते हैं इसके डिसएडवांटेजेस की। तो सबसे बड़ा जो इसका डिसएडवांटेज है वो है कलर को कंपेयर करना। कभी-कभी ऐसा होता है जो कलर मैचिंग में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो हमें आधा घंटा ही लग जाता है इसको परफॉर्म करने में। तो इसलिए सबसे मतलब बड़ा ड्रॉबैक है इसका, for maximum colour longer time is required. Second disadvantage इसका, perfect matching with brown glass standard is not possible. जो बिल्कुल परफेक्ट मैचिंग होती है इसकी वो कभी पॉसिबल होती नहीं है। जो मैंने अभी तुम्हें एक्सपेरिमेंट करके दिखाया उसके अंदर भी तुम्हें थोड़ा बहुत एरर दिख जाएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है इसके अंदर, जो कार्बोक्सी Haemoglobin होता है या फिर मिथेमोग्लोबिन होता है वो Acid hematin के अंदर कन्वर्ट ही नहीं होता। अगर वो Acid hematin के अंदर कन्वर्ट ही नहीं होगा तो जो हमारी रीडिंग है वो एक्यूरेट नहीं आएगी। अब फोर्थ पॉइंट आता है इसके अंदर, developed of colour is slow and acid hematin is not stable. हमने जब एक्सपेरिमेंट अभी परफॉर्म किया था तो मैंने उसको दस मिनट के लिए N by ten S C L के अंदर डिज़ोल्व करके रख दिया था। क्यों रखा था? जिससे वो Acid hematin के अंदर कन्वर्ट हो जाए, क्योंकि ये जो फॉर्मेशन है Acid hematin का ये बहुत ज़्यादा लेट होता है और जब ये हो जाता है तो ये स्टेबल भी नहीं रहता, फिर जो उसका कलर है बहुत जल्दी चेंज हो जाता है। तो ये भी इसका एक ड्रॉबैक आता है। लास्ट ड्रॉबैक है source of light will influence the comparison of colour. अगर हम बात करते हैं पीछे मतलब हमारा प्रॉपर लाइट नहीं होगी तो हमें कलर डार्कर दिखेगा और उसके अंदर हम फिर ड्रॉप वाइज फिर से डिस्टिल वाटर डाल देंगे और हमारी फिर जो रीडिंग है वो गलत हो जाएगी। इसलिए अगर हम जब हम लाइट टू लाइट चेंज करते हैं इसके पीछे तो इसका जो कलर होता है वो भी चेंज होता है। कभी जो हमारा परफेक्ट रीडिंग आती है वो पीछे अच्छी लाइट होगी तो ही हमारी परफेक्ट रीडिंग आएगी। तो ये भी इसका एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक आ जाता है। तो गाइज़ आज की वीडियो को हम यहीं पर ही कंप्लीट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना, अपनी कोई भी प्रॉब्लम है हमसे ज़रूर शेयर करना। Okay guys, thank you so much, take care, bye bye.